Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आपका इंडिया के number 1 study channel wifistudy पे, which is part of Unacademy. तो दोस्तों, अगर आप लोगों ने मुझे Unacademy लर्निंग ऐप पे फॉलो नहीं किया है तो फटाफट से फॉलो करें मुझे, मेरे नाम से मुझे सर्च करें। मेरा नाम है हर्षवर्धन सिंह और आप लोगों को मेरी स्पेशल क्लासेज जो है, जो कि एकदम फ्री है, Unacademy लर्निंग ऐप पे ही मिलेगी। वहां पे आपको मुझे फॉलो करना है तो आप स्पेशल क्लासेज देख पाएंगे जो कि एकदम फ्री है, ठीक है। तो गाइस बढ़ते हैं आज के हमारे पहले one word पे, जो कि है एडिक्ट। तो एडिक्ट कौन होता है? One who has become dependent on something on drugs, ठीक है। जो नशेड़ी होता है, जिसको किसी चीज की लत लग जाती है, आदत लग जाती है, वही आपके क्या कहलाता है? एडिक्ट कहलाता है ना। तो आसान वर्ड है, कोई बहुत ज्यादा टफ वर्ड नहीं है एडिक्ट, आसान सा वर्ड है ना। बढ़ते हैं आज के हमारे नेक्स्ट वर्ड की तरफ, जो कि है क्लस्ट्रोफोबिया। फोबिया मैंने आप लोगों को बताया था बच्चों की, फोबिया आपके जो होता है वो डर को रिप्रेजेंट करता है ना। जब आपको हाइड्रोफोबिया पहले एक वर्ड आया था, पानी से जो डर होता है, जल से जो डर लगता है, वो हाइड्रोफोबिया होता है। क्लस्ट्रोफोबिया होता है जब आप किसी बंद जगह है ना, क्लोज स्पेस का जो आपको डर होता है ना, मतलब अगर कमरा बंद कर दिया जाए या कोई ऐसी जगह जैसे जो पूरी तरीके से बंद हो, क्लोज्ड हो, तो क्लोज्ड स्पेस से जो आपको डर लगता है ना, वो आपके क्लस्ट्रोफोबिया कहलाता है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ, जो कि है इन्वोकेशन। इन्वोकेशन क्या होता है? कॉल अपॉन गुड और एनी गॉड, ये गॉड है, और any other power for help और प्रोस्पेक्शन है ना। तो भगवान को या किसी पावर का आह्वान करना अपनी मदद के लिए है ना, या फिर किसी दूसरी चीज के लिए आपके इन्वोकेशन कहलाता है ना। तो ये भी काफी अच्छा वर्ड है। तो जब आप किसी आवाज लगाते हो, आह्वान करते हो किसी ताकत का, किसी ऊपरी शक्ति का, भगवान का अपनी मदद के लिए, तो वो इन्वोकेशन कहलाता है। नेक्स्ट वर्ड है बच्चों आप लोगों के सामने स्करिलस। स्करिलस जो होता है वो होता है आपके अब्यूजिव राइटिंग है ना। तो जो जर्नल्स होते हैं उनके अंदर जो बहुत ही गंदी अभद्र जो लेख होता है उसको रिप्रेजेंट करने के लिए स्करिलस वर्ड का प्रयोग हम करते हैं। ये भी बहुत ही अच्छा वर्ड है। नेक्स्ट आज का हमारा वर्ड है पैसिफिस्ट, जिसका मतलब होता है पर्सन who opposes war और यूज ऑफ मिलिट्री फोर्स, ठीक है। तो ऐसा व्यक्ति जो कि वॉर को या मिलिट्री फोर्स के प्रयोग को अपोज करता है वो पैसिफिस्ट कहलाता है ना। तो पांचों काफी अच्छे वर्ड हैं। पैसिफिस्ट हो गया, स्करिलस हो गया, पैसिफिस्ट शांतिवादी, स्करिलस अभद्र लेख, इन्वोकेशन आह्वान, क्लस्ट्रोफोबिया बंद जगह से डर, और एडिक्ट यानी कि नशेड़ी है ना। आज बच्चों अपने मैच the column नहीं है तो बढ़ते हैं हमारे idioms की तरफ, ठीक है। तो पहला आज का हमारा इडियम है स्वीपिंग स्टेटमेंट, जो कि ऐसा स्टेटमेंट होता है जो कि बिना सोचे समझे दे दिया जाता है। सो थॉटलेस स्टेटमेंट, बिना सोचे समझे दिया गया स्टेटमेंट आपके स्वीपिंग स्टेटमेंट कहलाता है। नेक्स्ट आप लोगों के सामने है all at sea. All at sea का मतलब होता है पजल्ड। जब आप टेंशन में हो, जब आप पूरी तरीके से कंफ्यूज्ड हो, जब आपको कोई चीज समझ नहीं आ रही बिल्कुल भी, है ना, तो वो ऑल एट सी कहलाता है। I am all at sea, तो इसका मतलब ये हो गया मैं पूरी तरीके से कंफ्यूज हूँ, मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। नेक्स्ट है बच्चों आप लोगों के सामने इनफ रोप। इनफ रोप का मतलब होता है इनफ फ्रीडम फॉर एक्शन। तो एक्शन के लिए जो पर्याप्त मात्रा में आपने फ्रीडम ली है, इनफ फ्रीडम फॉर एक्शन, है ना, तो पर्याप्त मात्रा में स्वतंत्र लेना एक्शन के लिए आपके क्या कहलाता है, इनफ रोप कहलाता है, ठीक है। तो आपको जब पर्याप्त मात्रा में स्वतंत्रता मिली हो किसी भी एक्शन को लेने के लिए तो आपके इनफ रोप कहलाती है, ठीक है। चलो भैया ना, नेक्स्ट आप लोगों के सामने बाय फिट्स एंड स्टार्ट। तो जब कोई चीज फिट्स एंड स्टार्ट हो रही होती है तो उसका मतलब होता है वो इरेगुलरली हो रही है, मतलब वो <coughs> थोड़े थोड़े अंतराल में हो रही है। बाय फिट्स एंड स्टार्ट मतलब इरेगुलरली। नेक्स्ट आप लोगों के सामने फेल फॉल ऑफ, जिसका मतलब होता है गॉट इनटू ट्रबल विद। तो जब आप किसी परेशानी में पड़ जाओ, किसी ट्रबल में पड़ जाओ, तो फेल फॉल ऑफ कहलाते हो ना। तो देखो बच्चों आप लोगों के सामने वर्ड यहाँ पे हम देखते हैं fell fall off, got into trouble, by fits and start, irregularly, enough rope, enough freedom to do something, ठीक है, या to take some action, all at sea, confused, sweeping statement, thoughtless statement कहलाता है, ठीक है। तो गाइस मैच the column की तरफ बढ़ते हैं। स्वीपिंग स्टेटमेंट, ऐसा स्टेटमेंट जो कि थॉटलेस है, बिना सोचे समझे दिया गया है, वो स्वीपिंग स्टेटमेंट कहलाएगा। ऑल एट सी का मतलब पजल्ड हो गया, कंफ्यूज्ड होता है। Enough rope, enough freedom for action, by fits and start, irregularly, और फेल फॉल ऑफ का मतलब हो गया got into trouble with something, ठीक है। सो गाइज ये आज के हमारे idioms थी। और गाइज अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो मुझसे ग्रामर और वोकैबुलरी के कोर्स पढ़ने में, अगर आपने मेरी ग्रामर की क्लास ली हुई है कभी भी, तो आप मेरे कोर्सेज को Unacademy प्लस पे भी फॉलो कर सकते हो। उसके लिए आपको पेड यानी कि प्लस लेना पड़ेगा, Unacademy प्लस। वो क्या होता है, उसके क्या क्या एडवांटेज है, कौन कौन सी चीजें हैं, ये जानने के लिए आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आपको लेना कैसे है, आपको कॉल करना होगा। आपको बच्चों लेना कैसे होता है, आपको अपनी कैटेगरी चूज करनी पड़ेगी SSC exam, उसके बाद में आपको गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, उसके बाद में आपको साल भर का प्रोग्राम चूज करना है जो कि 6000 रुपए का है। ये आपको और सस्ता पड़ जाता है अगर आप रेफरल कोड लगाते हो हर्ष 11, हर्ष 11 लगा करके अप्लाई पे क्लिक करते हो तो आपको 10% का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाता है दोस्तों, है ना। ये मिल गया, देखो यहाँ पे 10% का डिस्काउंट। उसके बाद में आप क्रेडिट, डेबिट, नेट बैंकिंग और यूपीआई के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप मुझे ज्वाइन भी कर सकते हैं टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, राइट, मुझे फॉलो वहाँ पे कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then take care, all the very best, bye bye.